कि नव अब हम लोग यहां पर उस मेटल का प्रटेक्शन देखेंगे को जन से यह जो हमारा मेटल है हम उसको सेफ करना चाहते हैं हम चाहते हैं कि उसमें को रूजन ना हो तो इसके लिए हम बहुत सारे मेथड्स लेकर चलते हैं तो जो सबसे इफैक्ट्व मेथड्स है वह है कैठोडिक प्यक्शन करते क्या हैं कि उस मेटल को हम कैठोड की तरह बहाट करते हैं वहां बहाट कराने का मतलब क्या हूँआ कि वह जो है मैटल हमारा कैठोड की तरह का चरह क suck लिए ठीक है इसक है किसका प्रिंसिपल देख चाहते हैं जिसको हम पुड करना चाहते हैं इसे में यहां पर इग्जाम्प्ल सम्धा रहा हूं इसे मिटल का नेचर होता है उसका नेचर होता है औक्सडेशन रियक्शन आइना है एफ यह तभी को रोजन होगा जब इसमें कौंड सा कि इसमें reaction होगा आक्शिडेशन ठीक है अगर इसी आक्शिडेशन रियक्षन को हम रोब दे अगर यह आक्शिडेशन रिक्ष्टन ना करें यह कि जो है यह प्लस हैं इस इस ना iron metal से electron ना लेकर किसी दूसरे सोचे अगर इलक्ट्रोन लेता है तो इस टैप का production हो जाएगा यहां फेने उसको प्रवाइड किया यहीं सा तो इसी टाइप के यहां पर देखते हैं तो इसी में इसी के टू टाइप्स होते हैं इस टाइप के टू टाइप है जो पहला टाइप आपको देख रहा है इसको ऐसे समझें इसे एक क्लास में दोस्त हैं राम और स्याम अब राम ने गलती किया तो हमने राम को उठाया और उसको पनिस्मेंट दिया जब हम उसको पनिस्ट कर रहे थे तो उसी समय स्याम उठ गया उसने कहा कि सर इसके बदले में आप मुझे को पनिस्ट कर गया राम को छोड़ दीजिए तो इसमें स्याम का क्या रोर हुआ श्याम ने राम के लिए सेक्रिफाइस किया यहनि कि स्याम ने राम को सेफ करने के लिए खुद आगे आया और वो खुद दंडित हो गया पनिस्ट स्याम को मिल भी ठीक वैसे ही जैसे स्याम ने खुद साक्रिफाइस किया राम के लिए ठीक वैसे ही यहाँ पर sacrificial anodic protection में होगा इसमें करते क्या है इसमें जिस metal को हमें safe करना होता है या जिस metal को corrosion से रोकना होता है हम उससे ज्यादा कोई anodic कोई metal इसके साथ connect कर देंगे यहनि कि इससे ज्यादा कोई anodic जब इससे connect कर देंगे जोड देंगे तो जो more anodic होगा वो उसका उसका पहले oxidation होगा और उसके oxidation तो जो electron आएगा वो इस metal के थूँ क्या है acidic medium यानि S plus के पास चला जाएगा तो यानि कि जो electron आ रहा है वो more anodic से आ रहा है यह metal से नहीं आ रहा है जिससे यह metal हमारा क्या हो जाएगा सेफ हो जाएगा देखे इसका principle क्या है इन दिस protection method इन दिस protection method दो metallic structure तो भी protected जिसको हम protect करना चाहते हैं इस connected by a wire connect करेंगे wire के थूँ तार के थूँ connected by a wire to a more anodic metal जैनि किसी more anodic metal के साथ हम उसको current करेंगे जैसे example यहां में लिख दे रहा हूं यहां जैसे magnesium हो जैसे magnesium magnesium is more active more more anodic metals साफ नहीं आ रहा है तो चलो उसको हम more anodic more anodic metal so that all the corrosion is concentrated at this more active metal जितना कि जतना corrosion होगा जैनि कि वो कहां होगा more active metal में होगा the more active metal itself get corroded slowly while the parent structure यहांनि कि जो हमारा प्रुट्ट करना है जी से मेटल को parent structure यहांनि कैफोडी is protected जो इस टाइप का प्रुटक्षण के लिए जो pipeline होती है हमारी कई साफोगो किलोमेटर लगी होती है आरिकी pipeline होती है उस पाइप्लान को प्रॉडक्षण करने के लिए इस टाइप का में लोगों को लेके चलते हैं जैसे एक्जाप्स देखिए जैसे यह अंडराग्राउंड पाइप है यह कि यह अंडरागाउंड पाइप है कि आयरन पाइप आयरन पाइप अब इस पाइप के साथ हमने क्या किया एक वायर के थ्रू एक्टिव मेटल जैसे मैगनीशियम को हमने इसके साथ जोड़ दिया मैगनीशियम ठीक है यह आपका वायर हो गया और यह मैगनीशियम मेटल हो गया यह मैगनीशियम मेटल इस अ मोर एनोडिक कैसा यह और एनोडिक है अच्छा मोर एनोडिक है तो इसका मतलब इसका ऑक्सिदेशन रियक्शन इसका औक्सिदेशन होने से पहले मैगनीशियम का औक्सिदेशन हो जाएगा तो इसका को आइनोड़ाeed बाइन है हाएं जो आपको दिख रहा है यह है इस प्लस आयन इस एलक्ट्रॉन न लेकर कहां इस मैगनीसियॉम के ऊक्सीडेसर से जो एलक्टॉन यहां रिलीज हुआ है उसको ले देंगे तो यह पूरिग पूरी पैप हमारी सेफ रहेगी इसका मतलब यह हुआ कि Magnesium Metal जो की more anodic है इसको जब हम iron pipe से जोड़ देगे तो यह iron pipe निचर का हो जाएगा यह इसका बहुत कैसा हो जाएगा और more anarchic जो है कैसा हो जाएगा हो जाएगा मतल़ ज्यदा रियक्ट करेगा मैंने अपने आपका बलिडान दिया मैंने ने अपने आपको सі किया और इस आर्म पाइप को सेफ किया तो इस Wash sacrificial anodic protection sacrifice में किसी more anodic metal ने क्या किया sacrifice किया और जिससे कि आपका जिस मितल को हमें पुरट करना है जिस मितल को हमें बचाना है हम उसको क्या करते हैं सेफ करते हैं तो इस तरह को हो गया sacrificial anodic protection यह figure आप लोग को ड्रॉड करना है यह मैंने पूरा लिखा हुए आप इसको लिख सकते हैं और यह फिगर आप ड्रॉड कर सकते हैं नेस्ट है इंप्रेज्ट करेंट cathodic protection इंप्रेज्ट करेंट cathodic protection में क्या होगा यहां पर भी जिस मेटल को हमें सेफ करना है हमें उसे कैसा अभ भ्येप कराना है cathodic जो इलक्तव इलेक्ट्रन जिस मेटल से छेकर करना है कि उस्से एलेक्ट्रों data कर किसी दूसरे source electron आड़ तो इंप्रेज्ट करन्ट हम लोग यहां पर बैटरी का यूज़ करते हैं सेल का यूज़ करते हैं उस मेटल को बचाने के लिए इसे यहां देखे इसका प्रिंस्पल इन इस मेथ़ड आएंड इंप्रेस्ट करेंट इस अप्लाइड इन आपोजिट डारेक्शन टू नलिफाई दो को रोजन करेंट यह एंड कन्मर्ड दग पोडिंग मेटल फ्राम एने अनो टो कैथोड यहीं कि जो मेटल हमारा इलेक्ट्रॉन दे रहा है जिसकी इलेक्ट्रॉन देने मतलब ऑक्सिडेसर्य रियक्शन की वज़ाइस इसका प्रोजन हो रहा है हम उसको खतं करेंगे उसको नलिफाई करेंगे इसके किसी दूसरे मतलब कि सोर्स जैसे हमाने बैटरी यूज करेंगे जिसका बता दे रहा हूं उसका इग्जांपल आप का देख लिजे इसका hours गेसे ये इसका आ देख सक आप आ देख सकते हैं किया का बैटरी हो गई कि यह बैटरी है और यह हमारा पाइप लाइन है कि अब इस बैटरी में यहां पर जो आपका यूज़ करेंगे इसमें कि यह हो गया कि यह हो गया यह हो गया यह आयरन आयरन पाइप और यह हो गया बैटरी और इसको सर्कृट को कम्प्लिट करने के लिए हम ग्रेफाइट और इसमें एड कर देंगे इससे मारा पूरा सर्कृट क्या हो ग्रेटिव है यह पॉस्टिव है तो बैटरी का नेगेटिव पाड्र का मतलब क्या उआ हुआ इस बैटरी से एलेक्ट्रॉन कह आए गा इस आयरन पाइप में आएगा तो अगर यह हमारा कैथोर्ड है यह पाइप लाइन वी क्या बन जायेगा हो जाएगा हमारा यहां निकलना चाहिए किसके एच प्रस को देने के लिए तो इलक्ट्रॉन यहां से इस आरेंग के ऑक्सिडेशन से ना आख किसके थुरू आ रहा है बैटरी के थुरू तो इस तरीके हम यहां पर करेंट इंप्रेश्ट करते हैं इस पर करते हैं जिससे की इलक्ट्रॉन जो है वह बैटरी के थुरू कैथोड पोर्शन से इस पाइप लाइन में आता है यहां से अप्लस हो जाएंगे यहां अपने लेक्ट्रॉन लेकर कैथोडिक रेक्शन तो करेगा लेकिन इसका हमारा परडेक्शन हो जाएगा इस आरन पाइप लाइन और और जब आक्सिडेशन नहीं हो पाएगा तो इसका पर बहुत नहीं इस तरीके से यह तो हए झाल झाल